Hello students, welcome to my desk. आज है डेट 27 जून 2020। आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि आपकी सभी एग्जाम्स में करंट अफेयर्स से रिलेटेड आज के डेट से कौन-कौन से क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो पेन पेपर ऑन कर लीजिए और सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को नोट डाउन करते चलिए। वीडियो को अंत तक देखिए ताकि आपका कोई भी इंपॉर्टेंट फैक्ट मिस ना हो। आपकी पहली अपडेट है आज की, उत्तर प्रदेश में शुरू किए गए आत्मनिर्भर-उत्तरप्रदेश-रोजगार-अभियान का शुभारंभ किसने किया है? दिनेश शर्मा, योगी आदित्यनाथ, नरेंद्र मोदी या रविशंकर प्रसाद। आपका राइट ऑप्शन है इसमें नरेंद्र मोदी। देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा हाल ही में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से आत्मनिर्भर-उत्तरप्रदेश-रोजगार-अभियान का शुभारंभ किया गया है। इसके माध्यम से उत्तर प्रदेश के लगभग 31 जिले, जहां पर लगभग 30 लाख मजदूर देश के विभिन्न भागों से उत्तर प्रदेश में लौटे हैं, उन्हें रोजगार दिलाने के लिए इस योजना का शुभारंभ किया गया है। ठीक है, बात कर लेते हैं इस अभियान की। तो इसका अभियान का मुख्य उद्देश्य रोजगार उपलब्ध कराना, स्थानीय उद्यमिता को बढ़ावा देना, रोजगार के अवसर उपलब्ध कराने के लिए औद्योगिक संघों एवं अन्य संगठनों के साथ भागीदारी करना। उत्तर प्रदेश के विभिन्न जिले सामान्य सेवा केंद्रों और विभिन्न विज्ञान केंद्रों के द्वारा इस कार्यक्रम के द्वारा जोड़े जाएंगे। ठीक है, बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश की। तो राजधानी है लखनऊ, सीएम है योगी आदित्यनाथ, राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल। इतना आपको इस क्वेश्चन में से याद रखना है। नेक्स्ट अपडेट है आज की आपकी, घर बैठे बच्चों को शिक्षा प्रदान करने के उद्देश्य से किस राज्य सरकार ने जियो टीवी के साथ करार किया है? राजस्थान, हरियाणा, झारखंड एवं मध्य प्रदेश। आपका राइट ऑप्शन है इसमें हरियाणा। देखिए, हरियाणा की खट्टर सरकार ने हाल ही में राज्य के स्कूली बच्चों की शिक्षा को बेहतर करने की दिशा में एक अहम कदम उठाते हुए जियो टीवी के साथ में एक करार किया है, जिससे कि बच्चे घर बैठ करके शिक्षा प्राप्त कर सकें। इस करार के तहत जो एजुसेट के चैनल, चारों चैनल हैं, अब जियो के प्लेटफॉर्म पर निःशुल्क उपलब्ध होंगे। यह करार जो है मुख्यमंत्री दूरवर्ती शिक्षा कार्यक्रम के तहत किया जा किया गया है। ठीक है, बात कर लेते हैं हरियाणा की। तो हरियाणा की राजधानी है चंडीगढ़, सीएम है मनोहर लाल खट्टर, राज्यपाल हैं सत्यदेव नारायण आर्य। इतना आपको इस क्वेश्चन में से याद रखना है। नेक्स्ट अपडेट है आज की आपकी, हाल ही में मेरिलबोन क्रिकेट क्लब की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनाई गई हैं? Danielle Wyatt, Clare Connor, Katherine Brunt या लिंसी स्मिथ। आपका राइट ऑप्शन है इसमें क्लेयर कोनोर। देखिए, इंग्लैंड की पूर्व कप्तान रही हैं क्लेयर कोनोर, हाल ही में मेरिलबोन क्रिकेट क्लब की पहली महिला अध्यक्ष बनने जा रही हैं। ये श्रीलंका के कुमार संगाकारा का यह स्थान लेंगी। 1 अक्टूबर 2021 से अपने पद को संभालेंगी। संगाकारा का कार्यकाल हाल ही में एक वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया था कोरोना वायरस महामारी के चलते। बात कर लेते हैं मेरिलबोन क्रिकेट क्लब की। तो 1787 में इसकी स्थापना हुई थी और इंग्लैंड का लॉर्ड्स क्रिकेट ग्राउंड जो है इसका होम ग्राउंड है। ठीक है, इतना आपको इस क्वेश्चन में से याद रखना है। नेक्स्ट अपडेट है आज की आपकी, वर्ष 2023 में आयोजित होने वाले महिला फुटबॉल विश्व कप की मेजबानी किस देश को सौंपी गई है? ऑस्ट्रेलिया, जापान, न्यूजीलैंड या ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड को संयुक्त रूप से। आपका राइट ऑप्शन है इसमें ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड को संयुक्त रूप से। देखिए, हाल ही में भी फीफा के द्वारा इस बात की घोषणा की गई है कि 2023 में होने वाला फीफा महिला फुटबॉल विश्व कप जो है ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में संयुक्त रूप से आयोजित किया जाएगा। जापान इस टूर्नामेंट की मेजबानी से पीछे हट गया था। इस दावेदारी को इस महीने की शुरुआत में फीफा से सर्वश्रेष्ठ आकलन अंक मिले थे। ठीक है, यह जो टूर्नामेंट है 10 जुलाई से 20 अगस्त 2023 के बीच में खेला जाएगा और इस बार इसमें 24 टीमों की बजाय 32 टीमें हिस्सा लेंगी। इतना आपको इस क्वेश्चन में से याद रखना है। नेक्स्ट अपडेट है आज की आपकी, किस देश ने हाल ही में हिंद महासागर में अपना स्थायी सैन्य बेस बनाने की घोषणा की है? इराक, ईरान, संयुक्त अरब अमीरात या अफगानिस्तान? आपका राइट ऑप्शन है इसमें ईरान। देखिए, ईरान की इस्लामिक रिवॉल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स की ने मार्च 2021 तक हिंद महासागर में अपना एक स्थायी सैन्य अड्डा स्थापित करने की घोषणा की है। यह घोषणा इनके navy commander rear admiral Alireza Tangsiri के द्वारा की गई है। उन्होंने बताया है कि हिंद महासागर और ओमान के समुद्री क्षेत्रों में समुद्री जहाज़ों और विदेशी जहाज़ों के द्वारा ईरानी मछुआरों को बार बार परेशान किए जाने के कारण यह बेस स्थापित करने का निर्णय लिया गया है। कमांडर ने चेतावनी दी है कि आईआरजीसी अब इस क्षेत्र में किसी तरह के अतिक्रमण की अनुमति नहीं देगा। ठीक है, बात कर लेते हैं ईरान की। तो राजधानी है तेहरान, मुद्रा है रियाल या नई मुद्रा बनाई गई है टोमन, उसको भी आप एक बार देख लीजिएगा। राष्ट्रपति हैं हसन नूरानी। इतना आपको इस क्वेश्चन में से याद रखना है। नेक्स्ट अपडेट है आज की आपकी, भारत के बाहर विश्व का पहला योग विश्वविद्यालय कहाँ शुरू किया गया है? लॉस एंजलिस में, टोक्यो, बीजिंग या लंदन में? आपका राइट ऑप्शन है इसमें लॉस एंजलिस में। देखिए, अमेरिका के लॉस एंजलिस में छठवें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर हाल ही में भारत के बाहर दुनिया का पहला योग विश्वविद्यालय इस्तेमाल शुरू किया गया है, जो कि योग की प्राचीन भारतीय पद्धति के लिए वैज्ञानिक सिद्धांतों और आधुनिक अनुसंधान दृष्टिकोणों को जोड़ करके एक कार्यक्रम प्रदान करेगा। इसे शॉर्ट फॉर्म में वायु कहा जा रहा है और न्यूयॉर्क में भारत के महावाणिज्य दूतावास में आयोजित एक आभासी कार्यक्रम के दौरान भारतीय विदेश राज्य मंत्री और विदेश मामलों की स्थायी समिति के अध्यक्ष द्वारा संयुक्त रूप से इसे शुरू किया गया था। ठीक है, इसके अध्यक्ष जो हैं आर नगेंद्र वायु हैं पहले अध्यक्ष, इन्हें भी आप याद रखेंगे। ठीक है, नेक्स्ट अपडेट है आज की आपकी, नेविगेटिंग-द-न्यू-नार्मल अभियान किसके द्वारा शुरू किया गया है? नीति आयोग, अशोका यूनिवर्सिटी, स्वास्थ्य और महिला एवं बाल विकास मंत्रालय या उपरोक्त सभी। आपका राइट ऑप्शन है इसमें उपरोक्त सभी के द्वारा। देखिए, नीति आयोग ने हाल ही में Bill and Melinda Gates Foundation, Centre for Social and Behavioural Change, Ashoka University और हेल्थ एंड डब्ल्यूसीडी मंत्रालय के साथ में साझेदारी में नेविगेटिंग-द-न्यू-नार्मल नामक व्यवहार परिवर्तन अभियान और इसकी वेबसाइट का शुभारंभ किया है। यह अभियान खासतौर पर चल रही महामारी के अनलॉक चरण के दौरान कोविड सुरक्षा व्यवहार यानी कि विशेष रूप से मास्क पहनने पर यह ध्यान केंद्रित करता है। अभियान जो भारत सरकार के द्वारा गठित और अधिकार प्राप्त समूह छः के मार्गदर्शन में विकसित नीति आयोग के सीईओ की अध्यक्षता में अभियान के दो भाग हैं इसमें। ठीक है, इनको भी आप देख लेंगे। इतना आपको उस क्वेश्चन में से याद रखना है। नेक्स्ट अपडेट है आज की आपकी, कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय ने किसके साथ मिलकर free digital learning platform skills build reignite शुरू किया है? आईबीएम, माइक्रोसॉफ्ट, टीसीएस या विप्रो। आपका राइट ऑप्शन है इसमें आईबीएम। देखिए, आईबीएम के साथ साझेदारी में हाल ही में कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय ने अधिक नौकरी चाहने वालों तक पहुंचने और भारत में व्यापार मालिकों को नए संसाधन प्रदान करने के लिए free digital learning platform skills build reignite का अनावरण किया है। आईबीएम ने राष्ट्रीय कौशल प्रशिक्षण संस्थानों और आईटीआई में छात्रों और प्रशिक्षकों को क्लाउड कंप्यूटिंग और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के क्षेत्र में बहुमुखी डिजिटल कौशल प्रशिक्षण प्रदान करने के लिए प्रतिबद्ध किया है। इतना आपको इस क्वेश्चन में से याद रखना है। नेक्स्ट अपडेट है आज की आपकी, किस राज्य सरकार ने हाल ही में गौधन न्याय योजना शुरू की है? मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ या गुजरात? आपका राइट ऑप्शन है इसमें छत्तीसगढ़। देखिए, छत्तीसगढ़ सरकार ने हाल ही में 25 जून 2020 को राज्य में गौपालन को लाभप्रद बनाने, गोबर प्रबंधन और पर्यावरण संरक्षण सुरक्षा के लिए गौधन न्याय योजना शुरू करने का फैसला किया है। इसकी जानकारी 25 जून 2020 को एक ऑनलाइन प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के द्वारा दी गई है। इस योजना का मुख्य उद्देश्य पशुपालन को व्यवहारिक रूप से लाभदायक बनाने, मवेशियों द्वारा खुले में चराई को रोकने, सड़कों पर आवारा पशुओं की समस्या को हल करने और पर्यावरण संरक्षण को रोकना भी है। योजना के तहत पशुपालकों से गोबर क्रय करने के लिए दर निर्धारित की जाएंगी और इसकी दर निर्धारित करने के लिए मुख्य सचिव की अध्यक्षता में एक समिति भी छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा बनाई गई है। इस योजना की शुरुआत राज्य में हरेली पर्व की शुरुआत से शुरुआत के शुभ दिन से होगी। हरेली, जिसे कि हरियाली के नाम से भी जाना जाता है, इसे छत्तीसगढ़ में प्रथम त्यौहार के रूप में मनाया जाता है। इतना आपको इस क्वेश्चन में से याद रखना है। नेक्स्ट अपडेट है आज की आपकी, श्वे-तेल एवं गैस परियोजना का संबंध किस देश से है? म्यांमार, श्रीलंका, इसराइल या बांग्लादेश? आपका राइट ऑप्शन है इसमें म्यांमार। देखिए, म्यांमार इसका राइट ऑप्शन है। आर्थिक मामलों पर मंत्रिमंडलीय जो समिति है भारत की, उन्होंने हाल ही में म्यांमार में श्वे-तेल एवं गैस परियोजना में ब्लॉक ए वन और ब्लॉक ए थ्री के और विकास की दिशा में ओएनजीसी विदेश लिमिटेड द्वारा एक सौ इक्कीस दशमलव दो सात मिलियन डॉलर के अतिरिक्त निवेश को मंजूरी अभी हाल ही में दी है। और इसके अलावा ओएनजीसी विदेश लिमिटेड दक्षिण कोरिया, भारत और म्यांमार की कंपनियों के एक संकाय के हिस्से के रूप में 2002 से ही म्यांमार के श्वे परियोजनाओं के उत्खनन और विकास से जुड़ी हुई है। भारत की एक पीएसयू गेल भी इस परियोजना में एक निवेशक है और ओवीएल के द्वारा 31 मार्च 2019 तक इस परियोजना में कुल 722 मिलियन डॉलर का निवेश किया जा चुका है। इतना आपको उस क्वेश्चन में से याद रखना है। चलते हैं उस प्रश्न की तरफ जो आपको कल के लिए दिया गया था। हाल ही में पूर्णिमा जनैन का निधन हो गया, वे किस खेल से संबंधित थीं? निशानेबाजी, क्रिकेट, शतरंज या, या टेनिस? इसका राइट ऑप्शन था आपका निशानेबाजी। आज का आपका प्रश्न है, देविका और पुनेजा पुल का अनावरण हाल ही में केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने किया। ये पुल किस स्थान पर है? जम्मू कश्मीर, झारखंड, छत्तीसगढ़ या अरुणाचल प्रदेश? मैं आज आपसे फिर से कहूंगा एक बार दोस्तों कि जब भी आप अपना कमेंट बॉक्स में उत्तर लिखा करें तो आप उसे पूरी डिटेल के साथ लिखा करें, क्योंकि जब भी चीज़ कोई भी आप डिटेल में लिख देते हैं तो दोबारा आप उसे फिर कभी भूलते नहीं हैं। आज के वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो आप उसे लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, अपने सुझाव और अपना उत्तर कमेंट कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।